आप देख रहे हैं स्टेट Times, मैं हूं मायरा। आज हम एक ऐसी स्कीम के बारे में जानेंगे। हो सकता है आप में से कई लोग जो होंगे उन्होंने इस स्कीम के बारे में सुना होगा और कोई कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने नहीं भी सुना होगा, लेकिन आपको बता दें कि ये एक ऐसी स्कीम है जो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट जो है वो आपके लिए लेके आई है। स्कीम का नाम आपको सबसे पहले बता दें कि monthly income scheme. Monthly income scheme से थोड़ा बहुत आइडिया या थोड़ा बहुत नॉलेज तो आपको ज़रूर मिला होगा, लेकिन अब आपको बता दूं मैं मैं फिलहाल पोस्ट ऑफिस में मौजूद हूं और मेरे साथ इस स्कीम पर बात करने के लिए मौजूद है senior post master A S Chambial ji. सबसे पहले स्टेट Times में इनका बहुत बहुत स्वागत करेंगे।
Thank you so much ma'am, thank you.
Uh, sir, इस स्कीम के बारे में जानने की कोशिश करेंगे पूरी पूरी, क्योंकि मुझे लगता है कि ये स्कीम के बारे में लोग बहुत कम जानते हैं कि ऐसी भी कोई स्कीम जो है सरकार लेके आई है हमारे लिए।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा, ये बहुत पुरानी स्कीम है, पोस्ट ऑफिस में काफ़ी देर से ये चल रही है। और जैसे नाम से ही पता चलता है M I S monthly income scheme, मतलब इसमें आप एक अमाउंट पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट करेंगे और इसका जो इंटरेस्ट है आपको मंथली मिलता रहेगा।
जी। जी।
तो इसमें जो मिनिमम अमाउंट है वो वन थाउजेंड है और जो मैक्सिमम की अगर बात करूँ तो एक इंडिविजुअल जो है वो नौ लाख तक जमा कर सकता है इसमें, नाइन लाख। और अगर जॉइंट अकाउंट खोलेंगे तो जॉइंट अकाउंट में ये जो लिमिट है ये पंद्रह लाख तक जाती है।
जी।
और अगर मैं इस इंटरेस्ट की बात करूं तो इसमें seven point four percent interest हम देते हैं और ये किसी भी पोस्ट ऑफिस में आप खोल सकते हैं।
यहाँ पे मेन सवाल रहता है कि जितने भी लोग मुझे देख रहे होंगे उन्हें भी ये लगता होगा कि कौन कौन से जो लोग हैं अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी जो है क्या रहती है, वो आप बताइए।
जी, इसको खोलने के लिए कोई भी खोल सकता है। जैसे मैंने बताया, सिंगल अकाउंट कोई भी इंडिविजुअल खोल सकता है।
जी।
जो दस साल से ऊपर जिसकी एज है वो सिंगल अकाउंट खोल सकते हैं। और जॉइंट अकाउंट इसमें तीन लोग एक साथ खोल सकते हैं मैक्सिमम।
जी।
और अगर बच्चा है तो on behalf of guardian parents वो खोल सकता है। तो कोई भी किसी भी एज का इंडिविजुअल जो है ये अकाउंट खोल सकते हैं।
वहीं पे प्री मैच्योर क्लोजर के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे और मैच्योरिटी के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे।
जी जी बिल्कुल। प्री मेच्योर क्लोजर जो है वो एक साल तक तो इसका लॉकअप पीरियड है, एक साल तक हम डिपॉजिट जो है उसका विड्रॉल की ऑप्शन नहीं है, लेकिन एक साल के बाद कुछ छोटा मोटा इंटरेस्ट उसमें कटता है, तो एक साल के बाद आप उसमें विड्रॉल कर सकते हैं।
जी। जी।
और मैच्योरिटी की बात करूं तो मैच्योरिटी 5 साल के बाद है। 5 साल के बाद आप जो आपका, जैसे आपने मैक्सिमम अगर 9 लाख जमा किया है तो 9 लाख जो अमाउंट है वो आपको वापस मिलेगा। और इंटरेस्ट की जो इसमें एक मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप 9 लाख जमा करते हैं तो आपको 5,550 रुपये पर मंथ मिलेगा, जो कि 5 साल में जो अमाउंट है वो 3,33,000 बनता है।
जी।
तो आपका जो 5 साल के बाद जो आपको अमाउंट मिलेगा, अगर आप सारी कैलकुलेशन करेंगे तो 12,33,000 टोटल जो अमाउंट है ये आपको मिलता है। और इसमें एक ऑप्शन और रहता है कि अगर आप ये जो आपको मंथली अमाउंट मिल रहा है और ये अमाउंट आप चाहते हैं कि आपको मंथली नहीं चाहिए, तो इसमें ऑटो क्रेडिट का एक ऑप्शन रहता है कि आप ये अमाउंट अपने सेविंग अकाउंट में भी डलवा सकते हैं, एक सिंपल सा फॉर्म भर के। और अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट चाहिए तो ये अमाउंट आप रेकरिंग डिपॉजिट में भी डिपॉजिट कर सकते हैं मंथली। और रेकरिंग डिपॉजिट जैसे नाम से ही पता चलता है, आपको मंथली ये जमा करना होता है और उसका पीरियड भी 5 साल है। और अगर ये 5,550 रुपये जो आपको मिलेंगे 9 लाख के डिपॉजिट पे, ये अगर आप मंथली इनकम स्कीम से निकाल के रेकरिंग डिपॉजिट में जमा करते हैं तो ये आपको इसमें अलग से इंटरेस्ट मिलेगा जो कि लगभग 63,081 बनता है। और अगर ये हम दोनों कंबाइन करेंगे तो लास्ट में अगर आपको हम कैलकुलेट करते हैं तो लगभग 12,96,081 रुपये, मतलब 8.8% इंटरेस्ट आपको 5 साल के बाद इस 9 लाख पे मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा इंटरेस्ट माना जाता है। 8.8% इंटरेस्ट किसी भी स्कीम का नहीं है। तो एक ये भी ऑप्शन है कि आप जो MIS का अमाउंट है उसका जो इंटरेस्ट मिल रहा है उसका एक रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट खोल सकते हैं और ऑटो क्रेडिट के थ्रू इसमें पेमेंट कर सकते हैं।
मतलब ये है कि किसी भी इंसान के पास अगर पैसा है और उसे इन्वेस्टमेंट करनी है कहीं पे भी, तो आप सबको भी मैं बता दूं कि अगर आपके पास पैसे हैं और जहां पे सर ने यहाँ पे मेंशन किया है कि 9 लाख रुपए आपको डिपॉजिट करवाना है और मंथली 5,550 जो है वो आपको मिलेगा, हर मंथ जो है मिलेगा। लेकिन आपको साथ में बता दूं कि 5 साल के बाद आपने जितना अमाउंट डिपॉजिट करवाया है वो भी आपको वापस मिलेगा। ये एक मेन बात जो है कि जितना आप डिपॉजिट करवाएंगे उतना आपको 5 साल के बाद वापस भी मिलेगा। और इंटरेस्ट की जहां तक बात की जाए तो ये एक ऐसी स्कीम गवर्नमेंट लेके आई है, इसका नाम है मंथली इनकम स्कीम। इस अकाउंट को आप ओपन करवाएंगे, आप अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत जो बेनिफिट है इससे मिलने वाला है। तो सर, टैक्स की कहीं ना कहीं जो है चिंता रहती है लोगों में, वो कहते हैं कि टैक्स जो है कितना रहेगा, तो इस स्कीम का टैक्स का क्या
जी, टैक्सेबल है, जो अमाउंट आपको मिलेगा वो टैक्सेबल है और जो आपकी स्लैब है उस हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन फिर भी अगर बेनिफिट की बात करूं तो अगर टैक्स दे के भी इसमें काफ़ी अच्छा रिटर्न हमें मिलता है।
जी।
और आपने 9 लाख की बात की, 9 लाख मैक्सिमम लिमिट है, आप इसको 1000 से स्टार्ट कर सकते हैं, जितना आपके पास कैपेसिटी है, 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, जितना चाहें उतना आप डिपॉजिट कर सकते हैं। मैक्सिमम लिमिट 15 लाख है जॉइंट अकाउंट की और सिंगल अकाउंट की 9 लाख है। इसके अलावा अगर आप 1000 के मल्टीपल में जितना चाहें उतना डिपॉजिट कर सकते हैं। तो टैक्स तो लगेगा, लेकिन उसके बावजूद ये स्कीम बहुत अच्छी है। जिनके पास इकट्ठा पैसा है तो वो बिल्कुल इस स्कीम का बेनिफिट उठाएं। मैं ये यही कहूँगा, किसी भी पोस्ट ऑफिस में आप विजिट कर सकते हैं। मैं head post office, Jammu head post office जो डोगरा चौक में है वहाँ बैठता हूँ, तो हमारे यहाँ भी ये स्कीम है। तो जो भी इंडिविजुअल जो भी इसको खोलना चाहते हैं वो यहाँ आके खुलवा सकते हैं।
एक और सवाल रहेगा कि अभी तक कितने लोग जो है इस स्कीम से बेनिफिट ले रहे हैं और कौन से लोग?
जी, एग्जैक्ट मेरे पास अभी नंबर नहीं होगा, लेकिन जनरली जो रिटायर्ड लोग होते हैं जिनके पास एक साथ पैसा आता है, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट से हो, किसी भी कंपनी से हो, या किसी ने कोई जैसे ज़मीन बेच दी या कोई दुकान बेच दी, कुछ भी हो सकता है जहां आपका इकट्ठा पैसा आपको मिलता है, तो वो घर ना रख के अगर ऐसे स्कीम में जमा करवाया जाए तो एक तो आपका पैसा सेफ रहेगा हमारे पास और दूसरा उसमें इंटरेस्ट भी मिलेगा। तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छी स्कीम है और इसमें डिपॉजिट कराना चाहिए।
और जितनी भी पोस्ट ऑफिस में स्कीम्स आती है तो मुझे ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट या सबसे ज़्यादा बेनिफिट जो है यही स्कीम दे रही है।
जी, जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप एमआईएस के साथ साथ रेकरिंग डिपॉजिट भी खुलवा देते हैं तो दोनों को मिला के जो इंटरेस्ट है वो ऑलमोस्ट 8.8% बनता है, वो अच्छा इंटरेस्ट है, तो वो बेनिफिशियल है। तो बिल्कुल अगर ये आप ऑप्ट करते हैं तो आपको अच्छा इंटरेस्ट मिलेगा।
तो मैं सबको बता दूं, जितने भी लोग इस वक्त मुझे देख भी रहे होंगे, कि अगर आपके मन में कोई भी इसको लेके कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर सकते हैं। इस वक्त भी अगर आप करना चाहेंगे आप कर सकते हैं। हम सर से अभी पूछ के आपके डाउट को भी क्लियर कर देंगे। लेकिन आपको बता दूं मैं कि आप अपना अमाउंट जो है 1000 से शुरू कर सकते हैं। 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, कुछ भी जितना भी आपकी लिमिट होगी आप डिपॉजिट करवाइए, क्योंकि 5 साल के बाद आपको आपका अमाउंट सेम वापस मिलेगा। उसके साथ ही आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है उस अकॉर्डिंग आपको हर मंथ जो है पैसा मिलेगा। तो बहुत अच्छी स्कीम है। एक बार फिर स्कीम का नाम बता दूं कि मंथली इनकम स्कीम। जिन लोगों को नहीं पता है कि ये कौन सी स्कीम है, मंथली इनकम स्कीम को आप कहीं पर भी इस वेबसाइट पर, गूगल पे अगर वेबसाइट को ओपन करते हैं तो वहाँ पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज जो है इसको लेकर मिलेगा। और मुझे लगता है कि सर ने पूरी डिटेल में जो है नॉलेज दिया है और आपको जो है क्लियर करवा दी सारी चीज़ें। सर, और कुछ जो बचता है इसमें बताने के लिए?
जी, अगर आप डिटेल में इसका इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो हमारी डिपार्टमेंट की वेबसाइट है W W W dot India post dot G O V dot in.
जी। जी। जी।
तो इसको विज़िट कर सकते हैं और जो भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन है वो आप ले सकते हैं।
जी।
और भी इसके अलावा पोस्ट ऑफिस की जो भी स्कीम्स हैं, पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक हम रन करते हैं और उसमें बहुत सी स्कीम्स हैं जिसमें एक एम आई एस भी है, मंथली इनकम स्कीम भी है।
जी।
तो हमारी वेबसाइट विज़िट करके आप ये इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाके ये वहाँ पे इंफॉर्मेशन किसी भी स्कीम के बारे में ले सकते हैं।
जी।
और इसमें जो भी बेनिफिट्स हैं जैसे मैंने बताया, आप उसको बिल्कुल अवेल करिए।
जी अ, सर, यहाँ पे मैं अपने जितने भी दर्शक हैं उनको बताना चाहूँगी कि अगर आपको लगता है कि कोई भी डाउट है, आप अ, मैं कमेंट बॉक्स में चेक कर रही हूँ, एक सवाल आया है कि ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं क्या?
जी बिल्कुल, ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं।
जी।
तो उसका आपको केवाईसी के लिए हमें विज़िट करना पड़ेगा, लेकिन ऑनलाइन भी अप्लाई होता है।
जी। ओके। तो इसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन, ऑफलाइन तो हमारा पोस्ट ऑफिस से या किसी भी बैंक से कर सकते हैं।
मैं पोस्ट ऑफिस की बात करूंगा, हमारे पोस्ट ऑफिस में कहीं भी आप करवा सकते हैं।
जी।
हेड पोस्ट ऑफिस और सब पोस्ट ऑफिस, इवन हमारे ब्रांच पोस्ट ऑफिस में भी होता है।
जी।
आप कहीं भी विज़िट कर सकते हैं।
जी। तो जैसा कि सर ने कहा कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से आपको बताया कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि गवर्नमेंट जो है हमेशा कोशिश करती है कोई ना कोई स्कीम जो है हमारे लिए लेके आए। उन्हीं में से ये एक बहुत अच्छी स्कीम है जिसका नाम है मंथली इनकम स्कीम। इसका बेनिफिट जो है आप आराम से ले सकते हैं। और सर ने कहा है कि इंटरेस्ट जो है वो कितना है, कितने परसेंट जो है आपको मिलने वाला है। और अगर कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स खुला है, आप कमेंट कर सकते हैं। आप अभी भी कमेंट कर सकते हैं क्योंकि अभी मैं पोस्ट ऑफिस में ही मौजूद हूँ। और अगर बाद में करना चाहते हैं तो बाद में कर सकते हैं क्योंकि आपके सवालों का जवाब जो है वो ज़रूर दिया जाएगा। और I am sure कि सर आपने पूरी डिटेल में जो है जानकारी दी है। और thank you so much sir State Times के साथ जुड़ने के लिए।
थैंक यू सो मच आपका, थैंक यू, आपके चैनल का थैंक यू सो मच. और जितने भी दर्शक हमें देख रहे हैं उन सबका धन्यवाद। और हमारे ऑफिस में कभी भी आना चाहें तो हम लोग यहाँ 10 से 6 बजे तक डेली रहते हैं, सिर्फ संडे को छोड़ के हमारा वर्किंग होता है 6 डेज़। तो कभी भी आके हमारे ऑफिस में जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी डाउट्स हैं आप क्लियर कर सकते हैं। Thank you so much.
तो आप सबको फिर बता दूं कि इस स्कीम का नाम है monthly income scheme. Monthly income scheme के लिए आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। पूरी डिटेल्स जो है वो मेंशन कर दी गई है और इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी जो है इस स्कीम के बारे में दी है। और आपको बता दें कि बहुत सारे लोग हैं जो इस स्कीम के बारे में जानते हैं होंगे, हो सकता है, और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जितना मुझे यकीन है कि वो नहीं जानते होंगे, क्योंकि अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी नहीं जानती थी कि ऐसी कोई स्कीम है जो सरकार हमारे लिए लेकर आई है जिसमें इतना ज़्यादा जो बेनिफिट है वो मिल रहा है। आपको बता दें कि आपको कोई भी पैसों की बात जहां तक की जाए तो अगर आपको घर पे नहीं रखने हैं या डिपॉजिट करवाने हैं तो इससे अच्छी जगह आपको डिपॉजिट करने के लिए कोई नहीं मिल सकती है, क्योंकि 5 साल के बाद आपका पैसा आपको वापस मिलने वाला है। तो ये थी स्कीम जो आपको जानना बेहद ज़रूरी थी। तो फिलहाल के लिए इतना ही, और भी अपडेट्स के लिए आप ऐसे ही देखते रहिए State Times.